हलो दोस्तों आप देख रहे हैंगे ज़ट टिप्स मीजू ने चाइना में प्रो सेवन और प्रो सेवन प्लस ड्वेल डिस्प्ले और ड्वेल रेयर कैमरा वाला फोन एनॉंस कर दिया है Mizu pro 7 में 5.2 इंच का FHD डिस्प्ले दिया गया है जो के एक सूपर अमोलेट डिस्प्ले है जबके बैक में 1.9 इंच का डिस्प्ले दिया गया है जबके वो भी सूपर अमोलेट डिस्प्ले है इस phone में 2.5 Hz का Octa-Core Mediatic Helio P25 Processor दिया गया है दूसरे version में 2.6 Hz का Deca-Core Mediatic Helio X30 Processor दिया गया है इस phone में आपको 4GB RAM के साथ में 2 version मिलेंगे 4GB RAM के साथ 64GB Internal Memory और एक 4GB RAM के साथ 128GB Internal Memory ये phone Flyme OS के ओपर काम करेगा जैको Android 7 Base है इस phone में आपको Dual SIM मिलेंगे 12MP के रेयर कैमरा मिलेगा जिसमें एक Monochrome Sensor है और दूसरा RGB Sensor है अगर दूसरे phone की बात करें तो MISU Pro 7 Plus में 5.7 इंच का Coit HD Super AMOLED दिस्पले दिया गया है और back में same 1.9 इंच का Secondary Display दिया गया है जो के Super AMOLED दिस्पले है इस phone में आपको 2.6 Hz का DECA Core Mediatic Helio X30 Processor मिलेगा जिसमें 6GB की RAM और 64GB internal memory या फिर 6GB की RAM 128GB internal memory की साथ में आएगा इस phone में भी Flyme OS दिया गया है जो के Android 7 Nugget Base है इस phone में आपको Dual SIM 12MP के Dual Rare Camera मिलेंगे इस phone में भी एक Monochrome Sensor और दूसरा वाला RGB Sensor रहेगा इस phone में आपको 16MP का Front Facing Camera दिया गया है अगर प्राइस की बात करें तो Meizu Pro 7 में जो 64GB version है उसकी कीमत 425 डॉलर रखी गई है याने इंडिया के लगपक 27,500 रुपे जबके 128GB वाले वर्शन की कीमत 500 USD रखी गई है जबके अगर उसको इंडियन करंसी में कनवर्ट करते हैं तो 33,000 बन जाते हैं तो अगर Meizu Pro 7 Plus की बात करें जिसमें 64GB वर्शन की कीमत 580 USD रखी गई है और अगर 128GB स्टोरेज की बात करें तो इसकी कीमत 604 USD रखी गई है तो हो सकता है ये फोन आने वाले समय में इंडिया में भी लॉच्छ हो ये फोन चैना में 5 अगसे मिलना शुरू हो जाएगा तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अगर आपको इस वीडियो पसंद आया हो तो इसको शेरा और लाइ जरूर करें